नमस्कार दोस्तों, CAA इसी महीने से लागू होने जा रहा है, क्योंकि सबको मालूम है कि इस बार 2024 से पहले चुनाव जीतने के लिए बीजेपी के पास कोई ऐसा मुद्दा नहीं है जिससे लोग भावुक हो जाए, जिससे लोग अपना दुख दर्द भूल करके सिर्फ मोदी मोदी जपने लगे, जिससे 2019 की तरह पूरा भारत एक स्वर में बात करने लगे। देखिए, राम मंदिर लोगों को रुला देने में कारगर साबित होगा या फिर नहीं, इसमें अभी bhartiya janta party को डाउट है। हालांकि टीवी, रेडियो से लेकर के गाने सुनने वाले हर प्लेटफॉर्म्स पर भगवान राम से जुड़े भजन ज्यादा से ज्यादा बजाए जाने के आदेश आ गए, कई एड्स भी दिए जा चुके हैं। गोदी मीडिया तो 24 घंटे अयोध्या की कवरेज पर एक महीने पहले से उतर गया है। बीजेपी को चाहिए भाई अब कुछ तूफानी टाइप का, कुछ हिंदू मुसलमान जैसा। वो आपूर्ति कैसे होगी? और वो आपूर्ति होगी दोस्तों CAA से। दोस्तों CAA कब लागू होगा? जब लागू होगा तो क्या कागज दिखाने होंगे? अगर आप कागज नहीं दिखा पाए तो क्या होगा? और CAA लागू हो जाने के बाद क्या कुछ बदल जाएगा? आज इस पर पूरी डिटेल में बात करेंगे। पहला सवाल, CAA कब लागू होगा? तो इसका जवाब यह है दोस्तों कि 2024 चुनाव से पहले CAA यानी नागरिकता संशोधन अधिनियम लागू हो जाएगा। इस कानून के नियम कायदों को इसी महीने की 26 जनवरी से पहले जारी किया जा सकता है। केंद्र सरकार का यह फैसला बांग्लादेश से आए हिंदू शरणार्थियों के लिए उम्मीद लेकर आएगा। वहीं पाकिस्तान से प्रताड़ित होकर के आए हिंदू सिख शरणार्थियों को भी बड़ी राहत मिल जाएगी। आंकड़ों के मुताबिक 2014 तक पाकिस्तान अफगानिस्तान से 32,000 लोग भारत आए हैं। सरकार का कहना है कि CAA नागरिकता देने का कानून है, नागरिकता छीनने का कानून नहीं है। लेकिन जो लोग कागज नहीं दिखा पाएंगे क्या उनको नागरिकता मिलेगी? और अगर नागरिकता नहीं मिलेगी तो क्या उनको भारत सरकार से दिए जा रहे सारे अधिकार मिलेंगे? सवाल बहुत है। संसद ने CAA पर 11 दिसंबर 2019 को मुहर लगाई थी। भयानक विरोध हुआ, सरकार बैकफुट पर चली गई। तब से सरकार इस कानून को लागू करने के लिए नियम कायदे बनाने की समय सीमा 8 बार बढ़ा चुकी है। अब सवाल यह है कि CAA से किसे मिलेगी नागरिकता? CAA के तहत 31 दिसंबर 2014 से पहले पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश से धार्मिक आधार पर प्रताड़ित होकर के आए हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई समुदाय के लोगों को नागरिकता दी जाएगी। इन तीन देशों के लोग ही नागरिकता के लिए आवेदन करने के योग्य होंगे। दूसरे देशों के अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों को CAA का लाभ नहीं मिलेगा। सवाल यह भी है कि CAA के आवेदन के लिए क्या कुछ करना होगा। दोस्तों, आवेदन प्रक्रिया जो है वो ऑनलाइन रहेगी। आवेदकों को बताना होगा कि वो भारत कब आए, पासपोर्ट या फिर दूसरे दस्तावेज नहीं होंगे तभी आवेदन कर पाएंगे। इसके तहत भारत में रहने की अवधि 5 साल से अधिक की रखी गई है। मुस्लिम धर्म के लोगों को अगर नागरिकता लेनी है तो उनके लिए ये समय सीमा 11 साल से ज्यादा की होनी चाहिए। अब सवाल ये पूछा जा रहा है कि मुस्लिमों के लिए 11 साल की समय सीमा क्यों है?
दूसरों के लिए कम क्यों है? क्या ये मुस्लिमों के साथ कोई भेदभाव करने का तरीका है? अब सवाल ये है कि इन देशों के गैर कानूनी मुस्लिम इमिग्रेंट्स का क्या होगा? CAA विदेशियों को निकालने के बारे में नहीं है, इसका गैर कानूनी शरणार्थियों को निकालने से लेना देना नहीं है। ऐसे शरणार्थियों के लिए विदेशी अधिनियम 1946 और पासपोर्ट अधिनियम 1920 पहले से लागू है। दोनों कानूनों के तहत किसी भी देश या फिर धर्म के विदेशियों का भारत में प्रवेश या फिर निष्कासन किया जा सकता है। तो अगर ये कानून इतना पाक साफ है तो फिर इतनी बार सरकार इसे टालती क्यों रही? मेन सवाल ये है कि अगर चोर की दाढ़ी में तिनका नहीं है तो फिर CAA को अब तक क्यों टालती रही सरकार? देखिए दोस्तों, बीजेपी शासित असम और त्रिपुरा में CAA को लेकर के बहुत बवाल हुआ था। सबसे पहले विरोध भी असम में ही हुआ। CAA में व्यवस्था ये है कि जो विदेशी 24 मार्च 1971 से पहले असम आकर के बस गए उन्हें नागरिकता दी जाएगी। इसके बाद बांग्लादेश अलग देश बन गया। अब सवाल ये भी है, लोगों को इस कानून से क्या आशंकाएं हैं? लोगों को और खासतौर पर मुस्लिम लोगों को क्या लगता है? तो CAA को लेकर के लोगों को क्या आशंका थी, ये भी जानना बहुत जरूरी है भाई। CAA को देश में एनआरसी यानी कि नेशनल सिटीजनशिप रजिस्टर बनने की सीढ़ी के तौर पर देखा गया। लोगों को यह आशंका थी कि विदेशी घुसपैठिया बता करके बड़ी संख्या में लोगों को निकाल करके बाहर कर दिया जाएगा। पड़ोसी देश बांग्लादेश में आशंका व्यक्त की गई कि CAA के बाद एनआरसी लागू होने से बड़ी संख्या में बांग्लादेशी शरणार्थी उनके यहाँ लौट जाएंगे। तो अब सवाल ये भी है कि किन राज्यों में विदेशियों को नागरिकता दी जा रही है? दोस्तों, नागरिकता अधिनियम 1955 के तहत 9 राज्यों के 30 से अधिक जिला मजिस्ट्रेट और गृह सचिवों को नागरिकता देने के अधिकार दिए गए हैं। मतलब ये है कि ये लोग नागरिकता दे सकते हैं। जिन राज्यों में नागरिकता दी जा रही है उनके नाम है गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, महाराष्ट्र। 4 साल में 3117 अल्पसंख्यकों को नागरिकता मिली है। गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने दिसंबर 2021 में राज्यसभा में बताया था कि बयासी हजार चौवालीस आवेदन मिले थे, जिनमें साल 2018, 19, 2020 और 2021 के दौरान पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए कुल 3117 अल्पसंख्यकों को भारतीय नागरिकता दी गई। दोस्तों, ये है CAA का अब तक का पूरा लेखा जोखा। देखिए, इसी जनवरी में सरकार इसको लेकर के अब आगे बढ़ेगी और जब इसी जनवरी में इसके नियम कायदे कानून जारी किए जाएंगे तो फिर से bhartiya janta party इसे हिंदू मुसलमान के तवे पर चढ़ा करके वोट की रोटी सेकने की भरपूर कोशिश करेगी, क्योंकि केवल राम मंदिर के मुद्दे पर चुनाव जीतना बीजेपी को अभी से टेढ़ी खीर दिखाई देने लगा है। क्योंकि राम मंदिर से हिंदू आबादी खुश तो है, लेकिन राम मंदिर को लेकर के भावुक नहीं है। और अगर भावुकता वाला एंगल पैदा नहीं होगा तो फिर वोट देते समय लोग दिमाग चलाएंगे और लोगों का दिमाग चला तो बीजेपी को लोग चलता कर सकते हैं। इसीलिए लोगों को भावनाओं से भरने के काम पर अब bhartiya janta party लग गई है। अभी चलते हैं एक और एनालिसिस वीडियो के साथ, कल फिर मिलेंगे। नमस्कार।